Hello guys, once again welcome back to wscube tech YouTube channel. I am Pranjal Mathur. तो आज अपन बात करने वाले हैं CSS की clear property की। तो बेसिकली CSS की प्रॉपर्टी क्या करती है, कहाँ कहाँ अपन इसको यूज़ करेंगे, आज अपन इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए गाइस अपन अपने व्हाइट बोर्ड की तरफ चलते हैं। तो clear property का सबसे बड़ा यूज़ होता है कि जब भी अगर कोई भी एलिमेंट को फ्लोट मिला हुआ है और अपन चाहते हैं कि वो फ्लोट के बाद फ्लोटेड एलिमेंट को अपन चाहते हैं कि कोई भी उसके बाद आए वो एक न्यू टैब से शुरू हो, यानी कि न्यू लाइन से शुरू हो। तो आज कैसे करेंगे इस फ्लोट को यूज, आज अपन उसके बारे में जानेंगे। clear की जो पैरामीटर है वो है बोथ, यानी कि वो दोनों तरफ से आपको clear कर देगा। यानी कि अगर कोई इधर की साइड से आपको फ्लोट दिया हुआ है तो वो नीचे वाली लाइन लाइन में ले जाएगा एलिमेंट को, और अगर इधर से साइड से फ्लोट, फ्लोट मिला हुआ है तो वो नीचे की तरफ ले जाएगा। यानी कि कुल मिलाकर clear क्या करेगा, अगर कोई से भी फ्लोटेड एलिमेंट है उसको वो न्यू या फिर बिगिनिंग लाइन से स्टार्ट कर देगा। तो चलिए गाइस इसको अपन प्रैक्टिकल वे में पढ़ते हैं। तो मैं clear के फोल्डर के अंदर आ गया हूँ, उसके अंदर इंडेक्स डॉट html नाम की एक मैंने फाइल बना रखी है, उसको मैं अपने एडिटर के अंदर ओपन करूंगा। यहाँ पर अपना html का स्ट्रक्चर रेडी कर देता हूँ और स्टाइल टैग यूज मैं करूंगा क्योंकि मैं इंटरनल CSS यूज कर रहा हूँ। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर अपना एक इमेज टैग स्टार्ट करा। अब मैंने यहाँ पर SRC में एक इमेज डाल दी और उसको कुछ विड्थ दे दी। विड्थ दे दी अपन ने फॉर एग्जांपल के लिए 400 एंड हाइट दे दी 200 पिक्सल्स। और मैं यहाँ पर ऊपर इमेज सीधा IMG tag को ही कॉल कर रहा हूँ। इसको अपन ने पढ़ा था टैग टारगेटिंग, यानी कि अपन टैग को डायरेक्टली कॉल कर देंगे। अगर आ, सारे टैग का अपना एक ही यूज़ है तो मैं सीधा ऊपर CSS में टैग को ही कॉल कर लूँगा IMG को। और यहाँ पर मैं इसको दे देता हूँ फ्लोट लेफ्ट, यानी कि अब मेरा जो भी कंटेंट होगा वो मेरे इमेज टैग के बाद में आएगा। फाइल को सेव और ब्राउजर में ओपन करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास ये इमेज आ गई। अब मैं क्या करूँगा, इसके बाद में मैंने एक पैराग्राफ टैग स्टार्ट कर दिया और मैं कोई अपनी wscube tech की website से एक कंटेंट कॉपी कर लेता हूँ। तो अब मैं यहाँ पर अपने website से ये वाला कंटेंट कॉपी कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने पेस्ट किया, फाइल को सेव और ब्राउजर में जाकर रिफ्रेश। तो आप देखोगे कंटेंट मेरा अभी यहाँ पर आ रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि ये कंटेंट मेरा यहाँ पर ना आकर मेरा कंटेंट इस फोटो के, इस इमेज के नीचे आए। तो मैं क्या करूँगा, सीधा पैराग्राफ टैग को कॉल करा मैंने और clear property लगा दी। या फिर आप क्या करो, इसकी एक अलग सी, तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पर मैं एक clear क्लास बना रहा हूँ।
clear बोथ नाम की। तो क्लास का नेम आप कुछ भी रख सकते हो, पर प्रॉपर्टी जैसी है वैसी ही यूज करनी पड़ेगी अपन को। अब जैसे clear है प्रॉपर्टी का नेम एंड बोथ है इसका पैरामीटर। अब मैं क्या करूंगा, जहां पर भी मेरे को ये नीचे लानी है, यानी कि इमेज के नीचे ये लाना है, तो इमेज के बाद में मैं अपनी clear property डाल दूंगा, यानी कि डिव क्लास clear, फाइल को सेव एंड रिफ्रेश। तब मेरा क्या हुआ, ये जो कंटेंट था वो मेरा यहां पर आ गया। तो इसने क्या बोला कि जो भी मेरा फ्लोटेड एलिमेंट है उसको नीचे लेकर आ जाओ, यानी कि अगर मेरे को clear देना है तो वो कब मिलेगा, जब भी अपन ने फ्लोट दिया हुआ होगा। फ्लोट जैसे ही दिया, अगर आपने फ्लोट नहीं दिया है तो वो ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगा, नो इशू। बट अगर जैसे ही आपने clear नहीं दे रखा है तो वो फ्लोट के लेफ्ट साइड में आ जाएगा। तो ये था अपना आज clear का कॉन्सेप्ट। यही चीज आप अपने डिव के साथ भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर एक डिव क्रिएट करी, क्लास दी इसको डेमो नाम की, और ऊपर इसकी स्टाइलिंग करूंगा, width 500 pixels and height 200 pixels, ठीक है। और उसके बाद में मैंने इसको दे दिया फ्लोट लेफ्ट, फाइल को सेव एंड रिफ्रेश, और मैं इसको एक बॉर्डर दे देता हूं 1 pixel solid and black, file save and refresh. तो ये मेरी यहाँ पर आ गई। अब वैसे ही मैं इसको एक बार और कॉल कर लेता हूँ, फाइल को सेव एंड रिफ्रेश, तो ये इसके पास में आ रही है। अब जैसे ही मैं एक बार दो तीन बार और डिव्स क्रिएट करता हूं, जिससे कि अपन को पता लग जाएगा कि ये तीनों आ गई। अब मैं चाहता हूं कि ये दो दो यहाँ से ब्रेक हो जाए, यानी कि दो और ये इसके नीचे आ जाए, और मेरी क्लासेस सेम है डेमो, तो क्लासेस सेम होने की वजह से तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, डिव क्लास clear, फाइल को सेव एंड रिफ्रेश। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो मेरी डिव वन थी, div one, div two, div three, file save and refresh. तो मेरी डिव अभी जब तक मैंने clear नहीं लगाया था तब तक तो वो फ्लोटेड एलिमेंट्स के साथ आ रही थी। अब जैसे ही मैंने clear लगाया तो क्या हुआ, उसने फ्लोटेड एलिमेंट्स को हटा दिया और वो एक न्यू लाइन से शुरू हो गया डिव थ्री। तो ये था आज के clear का टॉपिक, यानी कि clear किस तरीके से यूज होती है, कहाँ यूज की जाती है। तो इस चीज का अपन को बहुत ध्यान से यूज करना पड़ता है कि अगर अपन ने हर जगह clear यूज करना शुरू कर दिया तो अपना डिजाइन अपने अकॉर्डिंग नहीं बनेगा। तो आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। So thank you for watching this video and don't forget to press the subscribe button. Thank you guys.